जी सर सुन रहे हैं नमस्ते मादम नमस्ते कैसे हैं आप मैं ठीक हूँ सर सर आप कैसे हैं मैं भी बहुत अच्छा हूं मादम कहां से हैं आप कौन से शहर से हैं मादमा सर वैसे मैं दिल्ली से हूँ लेकिन अभी मैं फिल हाल असाम में हूटी प्रूगर में और क्या है आपकी स्पेशालिटी क्या है माम तो आप प्राइवेट प्रेक्टिस करते हैं या आप गवर्मेंट डॉक्टर है मैं प्राइवेट प्रेक्टिस करती हूँ मैं आपकी न मैंने पिक्चर देखी तो मैं खुद हैरान हो गया और फिर मुझे और भी अच्छा लगा आपसे बात करने का तो बहुत मन था क्योंकि मुझे पता चला आप एक डॉक्टर हैं बाइप्रोफेशन तो आपसे तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मैं आपकी नहीं सभाओन है नहीं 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 है मेरी तो एक चोटी सी बात है मैंडम आप लोग तो इस विशे के उपर बहुत कुछ जानते होंगे यह अपकी पिक्चर है जी यह कब की है मैंडम आपकी पिक्चर सर यह एक्ज़ाक्ट नवेंबर लास्ट यह reliably 2021 निवेंबर की है ये जो आपका वेट है ये हाइस था ना 26.4 ये जो 96.4 और अभी हम आपको देख रहे हैं प्रत्यक्ष तो मैं मतलब मेरी हैरानी का ठिकाना नहीं है आप बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं मैदम और ये जो पिकर हम देख रहे हैं यहां पर कोई देखे का त तो क्या मैं ये गुस्ताकी कर सकता हूं जी महिलाओं से पूछे मैं 40 प्लस हूं मेरा बेटा 14 अरे वाँ तो मैदम यहां पर देखिए जड़ा आपकी पिक्चर जब देख रहे हैं ना हम और आपको सामने भी देख रहे हैं तो आपकी एज भी बहुत कम दिखाई दे रही ह तो आप बहुत यंग हो गएं अपनी एज के मुकाबले और कैसे और कितने समय में ये वेट लॉस हो गया मादम आपका मैं आपको बताऊं कि मैंने 3rd December 2021 में आपकी वीडियो देखी थी तो मैंने सुबह सुबह उटकी वीडियो देखी लेकिन उससे पहले मैं एक महिने से ही सिरफ योगा कर रही थी मैं मतलब छोड़ चुकी थी कि मैं कभी पतली नहीं हो सकती मैंने सोचना ही छोड़ दिया था तो 3rd December को जब मैंने सबसे पहले आपकी वीडियो देखी उस दिन मुझे लगा कि ये तो कुछ कुछ आपने उस दिन कुछ इंसुलीन के बारे में भी बताया था उस वीडियो में बहुत अच्छा तो वह मुझे स्ट्राइक किया बिकॉस बिल्कुल साइंटिफिक बात है तो हम तो day to day practice में उस चीज को use कर रहे हैं तो मैंने का ठीक है आज मैं breakfast से ही start करती हूं तो उस दिन मैं हमेशा हमेशा की तरह से दो रोटी सबजी लिया तो मेरे husband भी मेरे साथ breakfast कर रहे थे तो मैंने का मैं 32 बार से चबा के काऊंगी आज देखते हैं कितना कितनी देर लग चुके थे मैं घर पी थी मुझसे वा आदी रोटी भी मुझसे रहे गई तो बाद में बार चोटी टुकड़ करके वह चीडिया को दे दी the same moment मुझे इस पूरे formula का जो आपने बताते हैं उसका पूरा scientific reason समझ में आ गया यह आपको उतना ही खाना कि लाएगा जितनी आपकी कुछ कमी नहीं आएगी उससे यह turnover आगया सर मैं बहुत हैरान हो गई और मैंने फिर यह चीज continue कि जबकि उसी दिन मेरी anniversary भी थी हमारी marriage anniversary थी मैंने वहां जाके भी party में भी बहुत थोड़ा असा लिया कि मुझे पता है मैं जादा नहीं कहा पाऊंगी 32 बार चपाना है तो मैंने वह खाया और एक हफ्ते कंदर मेरा टू केजिस वेट लॉस हुआ सर जब मैंने salt free day भी किया saturday को तो ऐसे करके डिसेंबर में मैंने update भी दी आप लोगों को 23rd ये 26 डिसेंबर को कि मेरा 6 kgs weight loss हो चुका है 6 या 4 kgs ऐसा कुछ था तो वह मैं मेरे लिए तो एक turning point आ गया बट ये formula तो मेरे लिए बहुत turning point था सर मैं तो इतने लोगों को inspire किया है से like मेरे husband वो भी वो एक neurosurgeon है सर मेरे husband उन्होंने आप लोगों को सुनना क्योंकि मैं तो आप लोगों के आगे कुछ भी नहीं हो आपने तो इतना ज्यादा विद्या ग्रहन की है तो मैंने तो कोई ऐसी खास पड़ाई लिखाई इस विशे पर तो नहीं की है तो मुझे बहुत अच्छा लगा लेकिन आप जो आप जो उसक निकाल पा रहे हैं आप जिस तरह से कंवे कर पा रहे हैं लोगों को इंस्पायर करें यह बहुत बड़ी बात है जी जी एक माइंड चेंज करना किसी का वो भी हम जैसे लोगों का जो हम रोज पेशेंट्स को हम लेक्शर वेते हैं कि ऐसे नहीं वैसे खाई ये शेयर करते हैं ना तो मुझे दिल से इतनी खुशी होती है कि मैं किसी के काम आ पा रहा हैं अब पता है आपको सुनेंगे लोग तो इतने लोग प्रभावित होंगे कि जब एक डॉक्टर का फाइदा हो सकता है तो फिर आम लोगों को तो हो गई होगा डॉक्टर तो सब कु मेरी सिस्टर है वो कभी एक नी ओप्रेशन मतलब नी फ्रैक्टर हुआ था तो वह चलनी पा रही थी बहुत दिन से तो एक्साइज करना चाहती थी वेट गेन हो रहा था उसने भी वह दिली में रहती है सर उसने भी ट्वेट लोज किया है और हम लोग फोन पर बातीस बार बोलते हैं सर अरे बहुत क्षूशी शीतर जी मुझे मैं क्या बता ऑपको मैं तो जब सुनता हो न तो दिल से इतनी खूशी होती है मैं रात को भी अपने टेरills पर वॉक करता हो ना तो मैं कहीं बार ऊपर आस्मान की तरफ देख के बोलता हूं कि बर्गवाण मुझे तो क तो वजन कम होने से कुछ फाइदे क्या क्या फाइदे हुए हैं पहले तो बैसी पूल आ गी है अगर मैंने एक फ्लोर भी चड़ जाने सीड़ीयों से तो मैं नहीं चल पाती थी मुझे मेरा सांस फूर ने लग जाता था मेरा एक तो ये बात ये मेरे बिलकुल कंप्रीट ली नॉर्मल आ गई अभी तो मैं थार्ट फ्लोर तक दिन में चार पंच बाराम से चड़ जाती हैं सर और उसके अलावा मेरा फैटी लीवर की प्रॉब्लम थी जो मैंने कुम अभी जब से तो मैंने जना भी शूरु किया है इंट अभी तबी ऑपने ।्य पिछर देखी है वहां मेरे डांस प्रफार्म भी किया बहुत बढ़िया आपका शीतल जी एक्जाक्ली कितना वेट लॉस हुआ है मेरा एक्जाक्ली 30 kg वेट लॉस हुआ है अभी मेरा टार्गेट कंप्लीट नहीं है मुझे और भी करना है अच्छा इस 30 kg में आपने कोई ऐसी कोई पिल्स वगएरा कोई अलग से कोई प्रोटीन शेक वगएरा ऐसा तो कुछ भी नहीं लिए प्रोटीन शेक्स में मुझे वैसे पसंद नहीं है मैं पेशन्स को लिख के देती हूं डोंट टेक प्रोटीन शेक्स जी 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 आपने इस लो इटिंग पर फोकस किया जो हम बताते हैं 32 बार वाला फॉर्मिला जी कितने समय में हो गया था मैडम आपको यह 30 kg वेट लॉस मेरा ना यह शुरू के दो तीन महीने में बहुत फास्ट हुआ था फैबरी के एंड तक बहुत फास्ट हो गया था उसके बाद स्लोली हुआ लेकिन मैंने चिंता नहीं कि हो रहा है यह तो रुकेगा नहीं अभी तो करते करते अभी मैं एक्चली 6-7 मंस में मेरा काफी इतना आ गया था तो अभी इतना ही जल रहा है बीच में एक्चली कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी तो इस तब मैं नहीं कर पाई थी है अभी मैं फिर से वही कर रहे हूं ओके तो अभी मादम जैसे आपकी जो खाने क क्वांटिटी है वह एंप्रॉब्लम्स कितने परसंट डाउन हो गयी है जैसे पहले हम खाते थे कितो अधले 100 परसंट अगर खाती थी तो अभी मेरी उनली 25 परसंट रहेगया 25 परसंट तो हां और इस दिलने से ही महीं खा पाती इस 75 परसंट को हठाने के Northern कोई खास एफर्ट तो नहीं करना पड़ा मैडम कोई जबर्दस्ती तो नहीं करनी पड़ी अपने कभी कभी ना भार से जाके जैसे पाव भाजी भी खाई है और कुछ भी मैंने डोसे भी खाये हैं लेकिन यही है कि दोसा पूरा नहीं खाके थोड़ा सा खाया है टेस्ट यह अभी मुझे बेटा हुआ था पीछे तो इस सब में हमें जाना पड़ा तो हम लोग जब हॉसपिटल जाते हैं तो एक आम इंसान की जा ना है अ दोक्तर को लेकर तो आम इनंसान डोक्तर वियो में को बहु पतनी तो नहीं ना किसी को भी क्योंकि उन्हों नने तो एक ऑ पीडी मिस्की तो उनके तो 400-500 रुपे का लॉस हो जाएगा एक भी ओपीडी मिस्की तो मैं ये जानना चाहरा हूँ जो माप इतने बीजी थे तो 32 बार के फॉर्मिला में तो टाइम देना पड़ता है आपको जब खाना खाना है तो बहुत दीरे-दीरे खाना पड़ता है त मैं 32 बार तो वो ना फोकस पूरा अपने उपर आ जाता है सर वेरी नाइस अब वो फोकस अपने उपर से हटाने सकते उस बज़े से मैं शुरू-शुरू में मुझे लगा कि मैं जल्दी ना खा रही हूं कहीं मैं अपनी ओपीटी के टाइमिंग्स चेंज किये सर कि मैं थो वह ना गहर आके बागी जो पती हूं तो उसके ब्या घंटे बाद घ्रीन टी मैं अपने साथ लेके बॉटल घूमती हूं सर वेरी नाइस वह फोकस मतला बहुत तीस बार काउंट करने से अपने उपर बहुत जादा आते है मैंने अपने उपर फोकस कभी नहीं किया था सर फैमिली देख लिया और प्रोफेशन देख लिया भाग तोर लिया बस अपना हो रहा था जी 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 तो यह तो एक वीदियो में मेरी सिस्टर जो है उनके स्कूल में उनके प्रिंसिपल्साबने बोला कि बच्चों जो कुछ भी खाए ना वो 32 बार चबा के खाना चाहिए तो मेरी सिस्टर में जब वो छोटी थी आज तो वो भी 40 प्लस हैं तो उन्हें जब वो छोटी थी तब अपने दिमाग में यह बाग बिठा ली वो आज तक कभी मोटी हुई ही नहीं वो बिल्कुल पॉफेक्टली फाइन है अब उनकी हेल्थ बहुत अच्छी है लेकिन हमने इस बात को नजर अंदर कर दिया था मैं जब बड़ा हुआ और मैंने वो किताब पढ़ी I can make you thin और फिर मैंने कुछ लोगों को बताना शुरू कि हमारे यह फॉर्मिला बना तो मैं खुद हैरान हो गया कि यार यह तो कमाल है और हमने इसको ऐसी चीज़ को इतनी अनमोल चीज़ को ऐसे साइड में रखा हुआ था तो जब कोई प्रेक्टिस करेगा इस चीज़ को तो उसको बड़ा फाइदा होगा तो और दूसरा आपने समय लिया आदा घंटे का और जो ग्रीन टी तो आप लेते ही लेते हैं आप डॉक्टर हैं तो किसी ना किसी दिन भविश्य में जब मेरे पास उतना पैसा ही कठा हो जाएगा तो मैं चाहता हूँ और अपना इलाज कराए और देखो बहुत अची थाट है आपकी सार बहुत ही अच्छी थाट है जी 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 तो मैं लोगों से यही कहूंगा जी मैं ने भी ग्रीन टी लिया है और खाना खाने के गंटे बाद जो ग्रीन टी लेते हैं अगर आप लोग लेना चाहते तो हमार उसके उपर मैंने वीडियो बनाई हो 32.com से आपको मिल जाएगी और आपने मैडम सॉल्ट फ्री डे सॉल्ट फ्री डे भी किया हां सर यह है सर किया है उससे तो सर बहुत अच्छा फाइदा होता है मुझा ओके अभी भी कर रहे हैं आप उसको जी सर ओके वेरी नाइस और मै को डाइबिटीस के डॉक्तर है जो लोगों को डाइबिटीस के लिए सज्डेस्ट करते हैं तो कोई ऐसा हेल थी जो आपका था आप डायाइबिटीस तो आपको नहीं था नही थाак आपको नही था चीनी हमने कभी खाया ये नहीं था ना आचा आचा चीनी आपने कभी हाया और आप ही खाना शुरू किया नहीं सर हमचीनी करीटते हीनी है नहीं चीनी आट-ग-श्राइब 3 existed फिर भी इतना वेड़ता श्राइब तो किया लेते हैं तो कभी जैसे आप बाहर बच्छों के साहं नहीं जाते हैं कहीं घाने के लिए कुछ मीठा खा लेते हैं यह हुझर это्या sizin पोल्डिंग उनिया पाष्ट्टेग के खा लेते हैं जी जी ची तो यह यहां से तो एक बहुत बड़ी बात और भी पता चल रही है कि जो बहुत से लोग सुछते हैं कि हम मीठा खाते हैं इसलिए हम मोटे हैं तो यहां पे तो आप मीठा भी नहीं खा रहे थे और हम आपकी देख रहे हैं उसमें काफी ज्यादा बल्की लग रहे थे तो 32 बार वाल ऐसा कुछ नहीं कि जो जो भी इशु था आपका वो 32 बार के बाद जो वेट लॉस हुआ क्या वो ठीक हो पाया मैदम बहुत ठीक हो गया था सर बहुत बहुत ठीक हो गया बहुत बहुत और अभी आपने बताया आप सूपर एनरजेटिक फील करते हैं आप थार्ड फ्लोर पर भी फटाक से पहुत बहुत भी जादा सर थार्ड फ्लोर पर हमारा टेरेस गार्डन है मैं दिन में चार-पांच अकर लगा लेती हूं बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया पहले मतलब एक लेजीनेस रहती थी थी बॉड़ी के अंदर हाँ सर अपने एक वीडियो में एक्जामपल दिया था कि एक जो फुल सिलेंडर होता है गया सिलेंडर वो 29.5 के जीस का होता है तो उसको लेकर चलना मुश्किल है बस सोचे वो सिलेंडर मैंने अपनी बॉड़ी से हटाया है वो आपका वीडियो सुनके मुझे बड़ा इं बड़ा लेक्टोर होता है पड़ा लेक्छा इनसान है दुर्णा थी कर दो कोई बींसान को इनसान स्लो एट लॉस्क कर सकता हुई लोगों को यह क्लेम करता हूं कि मैं स्टैंप पेपर लिखके दे सकता हूं कि कोई भी इंसान अगर स्लो इटिंग करेगा तो वेट लॉस तो सर्टेनली हो गई होगा तो क्या मेरे साथ आप भी उसके अगर मैं एक चीज और नुटीस करिएगा और मुझे जरूर आपसे ने यह फीड़बैक भी चाहिएगा आपके पास तो बहुत सारे पेशिंट आते हैं डायबेटीज के तो मैंने ऐसा देखा है 32 बार फॉलो करने से लोगों को डायबेटीज में भी बहुत अच्छे रिजर्ट्स आए हैं डायबेटीज भी बहुत लोगों का काफी हद तक क्योर हुआ है मतला कम आ गया है तो ऐसा आपने भी किसी अपने पेशिंट को सजिस्ट किया स्लोव इटिंग मैंने उनको बहुत समझाया मैं पेशिंट को मेरे बहुत सरे पेशिंट ऐसे हैं कुछ जिनके प्रूवन है ऐसा कि वो इंसुलीन और टैप्रेट्स दोनों ले रहे थे उनका इंसुलीन तक बंद हुआ है लेकिन वो इतना इंस्पायर होना पड़ेगा तो अब मैं ये को आपकी बात तो लोग विशल जी लोग नंगों को ये बात बता रहा है तो डेफिनेटली शीतल जी की बात पर गार करिये मैं भी कहता हूं कि स्लो करिये एस बार का 途र मिला ना मैं सालों से एक ही बात बोल रहा हो लेकिन इतना Зब्टा इसलिए बोलना पड़ रहा है सब्सक्राइब बहुत बढ़िया बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके और मेरा ही नहीं सर मेरे हस्बेंड का भी पूरा सब निया खरीदना पड़ रहा है आपके हस्बेंड भी है आसपास है अब जिस्ट आया है हॉस्पिटल से है आच्छा हम कर सके जिस्ट है यह इस नमस्टे सर नमस्टे दोक्टर मॉमिन कैसे हैं आप बढ़िया है सर मेरा बारा के लिए भी लॉस हुआ है अरे वा सर यह only नहीं है यह तो बहुत बड़ी बात होती है सर बहुत लोग ना 12 किलो के लिए 12-12 साल लगा देते हैं लेकिन 12 किलो नहीं कम होता तो आपने तो बहुत बड़ी अचीवमेंट प्राप्त किया है और एक डॉक्टर होके इतना busy schedule होके अभी आपका और आप इतना समय दे पाए कुछ सर कुछ हमारे audience आप से बड़ी प्रेरित होंगी आप दोनों ही हमारे लिए प्रेड़ना है कुछ शब्द कह दीजिए 32 बार के लिए सर 32 बार के लिए मैं लोगों को यह बोलना चाहूंगी कि एक तो इंस्पिरेशन बहुत जरूरी है आपकी वीडियो बार बार देखें और इंस्पायर हूं क्योंकि यह बिना इंस्पिरेशन के ना सर गाड़ी में फस्ट कियर भी लगता यह स्टार्ट होगा नहीं किसी से लेकिन मुझे क्योंकि फैबली से पूरा सपोर्ट था मेरे हस्बें तो मतलब आप देखी रहे हैं और वैसे भी मुझे कभी किसी ने निकाफ इतनी देर क्यों लगा रहे हो और तीसरी बात है कि लगे रहना चाहिए सर कि शोड़ना नहीं बीच में कभी अगर बढ़ावा तो में किसी को आधा किलो बढ़ गया तो उसमें टेंशन में लेने क्योंकि इस फॉम्मूला से कम हो गई होगा वो करते रहना है बेरी कुट भी अप दोनों की गाइडेंस सर हमें बहुत काम आएगी और हम भविश्य में फिर से आप लोगों के साथ जुडेंगे और हम ने बुदने बढ़ धन्यवाद जी आप लोग तो इतने बीजी होने के बाद भी समय निकाला आपने हमारे लिए तो हम कृतग्य है जी आपके आप लोगों के लिए इंस्पिरेशन बनके जहां मौका मिले सर आपके तो बहुत पेशेंट आते हैं हरोज उनको भाई धीरे चबा के खाऊ अगर बिफोर आफ्टर की पिक्चर मिलेगी तो हमें बहुत अच्छा लगेगा अगर कोई पहले की जब वजन बढ़ा हुँ आपके शेयर कीजिएगा को मल जी मेरे तक भेज देंगी थांक यू सो मच जी हम से जुड़ने के लिए हम भविश्य में फिर जुड़ेंगे जो क फिर से कहना चाहूंगा कि इन्होंने कुछ नहीं किया 30 किलो मैडम ने वजन कम किया और 12 किलो सर ने किया इन्होंने चोटे टुकड़े लिए और हर टुकड़े को इतना ज्यादा चबाया कि जब वो पानी बन गया फिर अंदर लेके गए खाना खाने में आदे घंटे का सम जेगा और हमारी मदद करना चाहते तो दुनिया की सबसे बेस्ट ग्रीन टी वजन घटाने के लिए 32 बार.com पर अवेलेबल है वहां से सारा पैसा हम डोनेट करके एक हॉस्पिटल बनाएंगे आप लोगों की भी मदद लेंगे भविश्य में आपसे गाइडेंस लेंगे क कैसे चलाना है उसको कैसे लोगों की मदद हो सकें ठीक है जी आप सभी का बहुत धन्यवाद भगवान आप सब का भला करें गौड ब्लेस यू टेक किया बाबाए बाबाए माटम